सिर्फ साथ लॉंग जला देने से आपका रिस्ता कितना भी खराब हो, पूरी तरह से ठीक हो जाता है प्यार रूठा हो, नाराज हो, दूर चला गया हो, किसी और का हो गया हो, तुमसे कुछ से कोई गलती हो गई हो, तुमारी गलती हो जिस्त में छोड़ा गया हो जानिए पूरा विस्ते दार हो, चाहे फ्रेंस हो, चाहे दुस्मन हो, चाहे कोई भी क्यों नहों जो भी बीच में आएगा वो पूरी तरह से रष्ट हो जाएगा जानिए पूरा विस्लेश्ण आप दीख रहे हैं लाव इस्ट्रोलजी नमस्कार, मैं हूँ आचारी सती शबस्ती और आपका बहुत स्वागत करता हूँ Love with astrology में Love with astrology आपके अपने जीवन को स्रेष्ट करती है, प्यार भरती है, रिस्तों में मजबूती दिलाती है और love with astrology शादी के पहले शादी के बाद के हर सम्मंदों को मजबूत और पहतरी नगाती है जहां पर रिस्तों की सम्मंदों की प्यार की रिलेसेंसिप की शारी चुदा लाइफ की और आपके पारिवारिक लाइफ की बात हो, वहाँ love with astrology अवल दर्जे पर काम करती है हमारे हाँ पिछले 20 सानों से लगाता निरंतर बार बार हर बार 35 लाख लोग लाभान भी हो चुके हैं और यहां का 96% है और इस काम को अभी निरंतर जारी रखा गया है इस मिवस्था को इस सिस्टम को पूरा बल देने के लिए चार हज़ार लोगों की रिसर्च करने के टीम है इस संसाधन को इस मिवस्था को पूरा भेतरीन तरीके से चलाया रखने लिए गीता बेद कुरान शास्त्र उपनिशदों का सार और रिसर्च निकाल कर आपको उताया जाता है हर बार एक नई गत्विधी नई संसाधन नए रिसर्च और नए संसाधनों पर बात होती है चाहे वो कारण कोई भी हो कभी कदार तुम्हारे प्रीबियस लाइफ की दिक्कत होता है और कभी कदार तुम्हारी अपनी कार्मिक अकाउंट की वज़े से दिक्कते आती है दिक्कत के कारण बहुत सारे है पर निवारन करने के लिए आज सरिफ साथ लॉंग जला देनी है इस कोने में इस जगे रख करके सरिफ साथ लॉंग ये बोल कर जला देना उसके बाद तुम्हारे प्यार के बीच में जो भी जी जा रही होगी वो पूरी तरह से नश्ठ हो जाएगी आज मैं कह रहा हूँ कि ये सकारात्म उपाए बहुत बड़ा वक करता है ये तंत्रमंत्र यंत्र का समूचा एक रिसर्च किया हुआ उपाए है इस उपाए से कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि ये उपाए किया गया हो और बेनिफिट ना मिले संख्या साथ है अगनी का आवाहन है और लौंग जैसी महा औशधी है और दो अक्षर का एक महा मंत्र है जो पूरी तरह से शिद्ध है और पूरी तरह से उसमें इनरजी उर्जा ताकत पावर और गुरूप की तपस्या है इन सारी चीजों का संयोग जो होगा वो तुम्हारे संयोजन का कारण बनेगा देखो बहुत इस पश्टता से समझे कि मैं बहुत समय से समझाता हूँ तुम्हारा कार्मिक अकाउंट बहुत बेहतर चाहिए देखो इसको बड़ा कार्मिक अकाउंट क्या होता है कार्मिक अकाउंट का मतलब होता है भगबान ने आपको दो ऐसी चीजे दी है हाथ जिनको समस्कृत में कर बोलते हैं इनके द्वारा किया हुआ कर्म इनके द्वारा मतलब सरीर के द्वारा अच्छा या बुरा जब भी आप कोई अच्छा बुरा करम करते हैं उसका आपको फल मिलता है है ना उपायचर तक समझोगे नहीं उसके पीछे की पूरी रिसर्च नहीं समझोगे काम नहीं करेगा जो लोग स्किप करके देखते हैं उनका काम कभी भी नहीं होता और मैं तो हमेशा निवेदन करत बहुत बड़ा काम करता है बहुत बार काहा है मैंने एक्षिक लिए स्पेशल अलग उपाय भी बनाए है बिल्कुल अलग वीडियो भी बनाए कार्मी का उपर आबस्यमेव भोक्तव्यम कृत कर्म सुभास शुप्हूं शास्त्र कहता है, बेद भी कहता है, क्या कहता है ? पंचंबेद कहता है, तो बोली बाबा भी वहां लिखते हैं, मैंने में क्या लिखते हैं ? जो भी शरीर से पाप होते हैं उसे कोई अब देखो पाप करने में कुछ लोग अपने आपको बचाने के अलग-अलग बात करते हैं अंजान में हो गया पता नहीं था गल्टी से और पता नहीं क्या-क्या आग को जानके चूओ तब भी तुम जलते हो अंजान में चूओ तब भी जलते हो करेंड को लाइट को विजली को जानके चूओ तब भी जलोगे नहीं जानके चलो तब भी वो करेंड मारता ही है छट से कोई गिरा दे तब भी चोट लगेगा तुम खुद गिर जाओ तब भी चोट लगेगा इसी प्रकार से सुभ और अशुभ जो भी होता है जानके या अनजान में दोनों में बरावर पाप पुरने मिलता है गलती से नदी में घर जाओ फर भी शनान का फल मिलेगा तैरना जानते होगे तो बचोगे नहीं तो फिर गलती का भी फल मिलेगा आपको तो कहने का सीधा संबंध है कि जो भी तुम्हारे कार्मिक अकाउंट है अचा प्रेम के लिए रिष्टों के लिए संबंधों के लिए कार्मिक अकाउंट काउंट सा सबसे बड़ा महत्त्रपूर रखता है जब तुम्हारे अपने निजी दोस्त बहुत क्लोज हो जाते हैं समझ के होगे इसारा? जब तुम्हारे अपने रिष्टे अपने संबंधों में तुम बहुत अंतरंग हो जाते हो जाने अन्जाने और बहगते तो तुम खुद भी हो पर तुम ऐसा कहते हो कि गलती सामने वाले की सारी हाँ गलत बात है Acceptance बहुत जादा अच्छा चाहिए जब भी तुम कभी भी अपनी हमारे हाँ यह भी एक बड़ा काम है हमें भगवान मानने वाले लोग भी जब भी हमारी बात होती है उनसे तो कभी कतार वो Acceptance के मामले में गड़बड़ा जाते है Accept करने में उनको लगता है कि मतलब सब पता चल गया अब कैसे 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 करें तो भाई यह समझो तो मैं आई ना हूँ समाज का जबाब दे ही है हमारी मैं क्या हूँ मैं आई ना हूँ समाज का जबाब दे ही है हमारी बुरा लगे तो सामने से हट जाएए आप हमारे पास इसलिए नहीं आते कि हम आपसे अच्छी बाते करें आप हमारे पास इसलिए आते हो ताकि हम आपका काम करें तो उसमें डाट भी होगी, डिपट भी होगी तुम्हारे साथ कुछ बहुत जादा हो सकता है परसनल चीजों के बारे में समझना भी पड़ेगा रिसर्च करना पड़ेगा, यह सब बहुत बहुत नितान थे इसको आप किस दुरश्टी से रेखते हो नजरिया बहुत बहुत मायने रखता है आपका नजरिया, आपका तरीका जब बुरा कर्म करना होता है इंसान को या उससे होता होता है उस समय को सुधारने के लिए कुछ भी करना पड़े, इवें दिन भात भी करनी पड़े उस विशे पर तो साइकल चड़ाई पर होती, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, है न? उस मेहनत के लिए तुम्हें तयार तो रहना पड़ेगा अगर तुम्हें ठीक करना है अपने आपको तो इस बात के लिए तुम्हें प्रिपेर तो रहना होगा इसके बगेर काम नहीं चलेगा तुम्हारा तुमसे जो भी गल्तियां हुई है उसमें तुम्हारी गल्ती थी तो भी तुम्हारी नहीं थी तो भी फलतो उसका तुम भोग रहे हो तुम्हारा काम खराब है कुछ पाप तो हुए है ऐसे जिस बज़े से तुम्हारा काम खराब हुआ है वरना तो काम खराब ही क्यों होता उन्हें सब चीजों को भी ठीक करना है उन सब चीजों पर भी तुम्हें काम करना है तुम्हें जब कहा जाता रोना मत तो तुम्हें दिन में तीन बार रोते हो तुम्हें कहा जाता है 21 दिन खराब होंगे, तुम 60 दिन एकी दिन में खराब कर देते हो, और फिर बोलते हो उपाय काम नहीं करता, अरे उपाय बड़ा काम किया था, तुमने ही सब खराब कर दिया, एक उपाय करने में, कोई पता चला उपाय करने में विचारा 21 दिन तक प् बात कर दिया है जब तुम एक बार रोते हो तो एकीस दिन खराब होते भी या किसीव के महिनत के फिर तुम बड़ा आसानी से कहे दो कि मेरा काम नहीं हुआ कलती ते तुम्हारी है ना एक दिन में तीन तीन चार बार कुछ तो ऐसे महां पुरूस के साथ महां महिलाएं भी हैं महां कन्याएं भी हैं एक दिन में 20-50 बार भी रोने बारे लोने हैं करपया ऐसा नहीं करें है ना हर आधे गंटे में पानी पीने को कहा जाता है कि क्या समझते उसे यह कोई मेडिकली टीटमेंट है आरे नहीं नहीं तुम्हें वरूण दिवता के सन्निकत भेजा जा रहा है और उनसे चूटा करना है मूँ तुम पानी चाहे जड़ासा ही को क काम चलेगा तुम अपने आपको सुंदर नहीं बनाते तुम पानी नहीं पीते तुम अपने हसने के कोई कारण नहीं निकालते तुम अपने आपको चेंज नहीं करना चाहते हो तुमारे 20-35 साल-30 साल का जो अनभो है तुम उसी में रहना चाहते हो ठीक होगा कैसे उसी अन knowledge, तुम्हारा अपना अनुभो, तुम्हार अपनी परिक्रिया, तुम्हारा अपना तरीका, aggoties ही रखना था, तो खराब हो नहीं है ना, उसी वजे से तो कराब होगा है, उस से भिन्न हो जाओ कि तो ठीक हो जाएगा, है ना? चलो कोई बात नहीं तुम सिर्फ ये उपाय भी कर लोगे तो ठीक हो जाएगा तुम हमारी बात मानोगे समझोगे तो भी ठीक हो जाएगा प्यार पाना तपस्या है जी प्यार पाना आईयस होने से कम नहीं है डॉक्टरेट की डिगरी लेने से भी कम नहीं है प्यार को पा लेना विश्ट का सर्वश्रिष्ट आ जाना है लोग अपना जीवनांत कर देते है जीवन से जादा मुल्यवान थोड़ी कोई चीज दनिया में प्यार उसके भी आगे निगल जाता है इतनी बहुमूली चीज को पाने में इतना कंजोसी इतनी कमजोरी भगवान की तपस्या करने वाला अगर विक्ती इतनी तपस्या कर सकता है कि भगवान को आना ही पड़े तो तुम्हारा प्यार भी तो तुम्हारे लिए भगवान ही है ना तुम क्यों तपस्या नहीं करते तुम क्यों कमजोर बढ़ जाते हो तुम क्यों टकमगा जाते हो तुम क्यों बैपारिक चिंतन करने लग जाते हो खरीद बेक तो ये दिया वो लिया ये हुआ वो हुआ ये सब क्यों चिंतन है तुम्हारा हाँ प्यार में बिशुद्ध होना चाहिए सच्चा प्यार रखो मैं आपके साथ हूँ हर हाल में इतने सारे लोगों का काम हुआ है तुम्हारा पैसे नहीं होगा संभो ही नहीं है तुमारी दौड़ तो बस उतनी ही है कि तुम यहां तक पहुंच जाओ उसके बाद तुमारी अतरा खतम पर तो हर हाल में भारी विवस्ताओं को मजबूत कर दिया जाएगा सीधा उपाए को और ले करके चलता हूं मैं कर रहा हूं यह साथ लोंग जला दो तुमारा काम हो जाएगा इतना सथ उपाए है ना अनुभा एक लेते हैं आपके 20 से ही एक अनुभा उठाते हैं उसके बाद आपसे बात करत है है एपी हो गया है और स्वस्त भी हो गया है और फाइनली आप जॉब करने लगा है वह और आपकी चोड़न में कोटी कोटी ना मैंने प्रभू और आप अपना आशिरवाद दीजिए प्रभू कि यह ही वह कुज रहें ऐसे ही कमाए खाए और हमेंसा आपका गुणगान क जाए गुरु दियव जी कि बहुत बहुत धन्दवाद बहुत साथ बाद बहुत आशिरवाद तुम खुश रहो प्रसन रहो आनन्दित रहो विवस्तित रहो और यह सरद्धा ये विश्वास है कमारी इसके चक्कर में सब कुछ पा रहे हो बहुत धन्दवाद तुमारा तो लॉंग बहुत ताकतवर चीज है लॉंगों को बहुत ध्यान समझना बहुत प्रष्टता से बड़ी कंबीरता से बड़े तक्नीक तरीके से इस काम को आज करिएगा आज का जो उपाय है ये अपने आप में काफी स्ट्रॉंग और काफी बेतर है आज आपको दो बरतन लेने होंगे मिट्टी के ले सकते हो है या किसी धातू के भी ले सकते हो कांच का मतले ना क्यूंकि आग बाग लगाने में कभी कदार कांच गरब पहुंचाते है एक बरत इदर तो दूसरे का इदर एक का इदर तो एग इदर एक का इदर एक का इदर इसे सीडी बना करके सीधा कतार में रख दीजेगा कपूर के ऊपर और और लास्ट में एक शब्द बता रहा हूं उसको जला करके आग लगा दीजेगा ओम अंगार कायवाले से लिया है हूं हंकार से लिया है जैसे ही इस मंत्र का उच्चान करोगे आग लग जानी चाहिए इस पश्टता से पुरे मन से पुरे शद्धा से पुरे विश्वास के साथ ये उपाय करना ये उपाय तुम किसी भी दिन किसी भी समय किसी भी इस्तिती में कर सकते हो तो तुम नहाना है ना कुछ करना अगर तुम नहाय दुए हो तो भी नहीं हो तो भी तुम अच्छे हो ब चीजों को तब तक मत हटाना जब तक कोई हाथ पर किसी का लगना जायज में जब तक यह तो जल करके कुछ घंटे नहों जाएं यह ऐसी जगे चलाएएगा ज़लदी से कोई टोका टाकी ना करें आपकी बालकरी को सकती है आपकी जगे होने कत्रे में आपकर करके कर सकते हों इसको कम से कम 24 घंटे रखा रहने दीजेगा उसके बाद कहीं भी अच्छी जगे उठा करके डाल सकते हैं जब सामगरी को पूरी मन से पूरी सरद विश्वास के साथ करना ये तुरित लाब करने वाला है दुरुप्रेवक मत करना इसमें बहुत पावर है बहुत शक्ती है इसलिए इसको कीलित किया गया है घुरु मंतर से गुरु से करते हैं तो आपका डिफिनिटली गाम हो जाता है तो खुछ सोजाओ उसकुराओ सुन्दर बनू हरा अद्य गूंटे में पढ़ाम करके पानी पीना अपना प्रेवियस लाइप कभी मित बताना रोना विलकना परेशान ओना उल्टा सीधा सोचना नेगेटिव तिंकिंग रखना और कदाचित बुरे बिचार लाना ग रंचमात्र सुन्दे है आया तो काम होगा ही नहीं तुम्हें हजारों लाखों पडाम नहीं दिखाई पड़ते कदाचित कभी कोई एक मूर्ख फेक आईडी बला कर कुछ लेख दे और तुम उसे देखने लग जाते हो यह तुम्हारी निगेटिविटी ही तो है गुरु की निंदा सुनई जेकाना गुरु की निंदा सुनई जेकाना होई पाप गवगात समाना ऐसा कहते है इसी प्रकार से प्यार की निंदा भी अपने मित्रों को धोखा देना प्यार के साथ तगा करना फरीब करना इन सब लोगों को बहुत भाप बढ़ता है और कभी लाइफ में खुशिया नहीं आती इन सब चीजों से बचो अपने आपको बहतर रखो अच्छी चीज़े देखो बढ़ान ने दो आखे दी है अच्छी चीज़े देखने के लिए बुरी चीजों के लिए थोड़ी दि तामें तपस्या कर रहा है ओम नबस्षिवाए सावधान सावधानी हटी दुरगटना घटी ऐसे बहुत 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 सारे बनावटी लोग हैं ऐसे बहुत सारे फ्रॉड हैं उन लोगों से बचने की कोसिज करिए लब्वित स्ट्रॉलजी मात्र एक चैनल है आचार और जाते समय यह जितने भी मुल्ला मौलबी न यहां अगर तुने मेरा अपना वीडियो दिखे तुरंत बिना सोचे समझे ब्लॉग कीजिए बिना सोचे समझे उसको रिस्टिक कीजिए और उसकी रिपोर्ट कीजिए क्यों आचारी सती सबस्थी और लब्वित स्ट्रॉल के लावा कहीं पर भी अबलेबल नहीं है परम पूज आचार सतीस सद्गुरुनाजी महराज के शिरी मुक्से कल्यान सुरूप शुप मंगल प्रदाता भगवान शिव को आवानित वा आरादितकर श्री मृतुन जैशिव महा पुरान कथा का शिर्वान करें दिनांक 21 दिसंबर से 25 दिसंबर तक इस्थान प्लोट नमबर 6 राना सांगा मार्क सेक्टर 28 प्रताप नगर जैपुर से सीधा प्रसारन देखिए आस्था चैनल वास सद्गुरुनात के ओफीशल चैनल पर समय दुपहर एक बजे से सायन चार बजे तक आयोजग श्री तुलसीत लोगनीची समाज सेवी एंड अद्दक्च सिंधी समाज जैपुर कथा में यजमान बनने एवं कलश यात्रा के लिए संपर करें 8917-0202-6391-292929